Ganesh Chaturthi Special में आज आपके साथ सूजी के मोदक बनाने वाली हूँ, रवा मोदक। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे एक कप सूजी ले ली जिसे मैंने पैन में डाल दिया है। अभी सूजी को हम भूनेंगे इस तरह से, देखिए हल्का सा इसे हम रोस्ट कर लेंगे। इससे क्या होगा ना, इसका कलर हल्का सा चेंज हो जाएगा, अच्छी सी स्मेल आने लग जाएगी और बहुत टेस्टी इसे मोदक बन के तैयार होते हैं। तो बस एक से दो मिनट के यह प्रोसेस है, आप इस तरह से इसे अच्छे से सेक ले सूजी को। इसी टाइम पे हम डाल देंगे यहाँ पे डेसिकेटेड कोकोनट, जिसे हम बोलते हैं नारियल का बुरादा। नारियल का बुरादा को भी हम साथ में इस तरह से क्या करेंगे ना, सेक लेंगे। जो इसका कच्चापन है ना नारियल का, वो भी ख़त्म हो जाएगा, तो बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। तो बस हाफ कप मैंने यहाँ पे नारियल का बुरादा डाला है, एक कप मैंने यहाँ पे सूजी डाली है। मेज़र आप समझ सकते होंगे, बस हमें सूजी का आधा यहाँ पे नारियल का बुरादा लेना है। दो चम्मच लगभग मैंने यहाँ पे वाटरमेलन सीड डाल दिए हैं। वाटरमेलन सीड्स का मतलब होता है तरबूज के बीज। इन सभी चीज़ों को इस तरह से हम क्या करेंगे ना, मिक्स करते हुए भून लेंगे। तरबूज के तरबूज के जो बीज होते हैं ना, वह काफ़ी चटकते हैं, इसे मैंने साथ में इसे भून लिया है। बस एक प्लेट में मैंने इसे निकाल लिया, गैस के फ्लेम को बंद कर दिया। इसे हम ठंडा होने के लिए साइड में एक बार रख देंगे। आगे की हम प्रोसेस करेंगे। यहाँ पे देखिए मैंने फिर से वही पेन ले लिया जिसमें मैंने एक कप डाल दिया पानी, हाफ कप मैंने डाल दिया है चीनी। इन दोनों को इस तरह से मिक्स करते हुए अभी हम चाशनी बना रहे हैं। जब यह चाशनी बन जाएगी तो मैं आपको दिखाऊंगी कि कैसे देखना हमें इसे। तो बस इस तरह से हम इसे लगभग दो से तीन मिनट करेंगे तो यह पकने लग जाती है, चाशनी बनने लग जाती है। बस एक चिपचिपी सी चाशनी चाहिए, तार हमें बिल्कुल नहीं देखना। चिपचिपी सी चाशनी बनाइए, परफेक्ट है ये तरीका से, आपको कभी दिक्कत नहीं होगी इसे बनाने में। यहाँ पे दो चम्मच मैंने डाल दिया है मिल्क पाउडर। मिल्क पाउडर को भी अच्छी से इस तरह से हम मिक्स कर लेंगे। बहुत आसान तरीका है मिल्क पाउडर को मिक्स करने का, हम बाद में मिलाते हैं ना तो क्या होता है ना, गुठले पड़ने लग जाते हैं, बहुत दिक्कत होती है। यहाँ पे एक चौथाई चम्मच लगभग मैंने डाल दिया इलायची पाउडर। बस इस तरह से हम डाल देंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिल्क पाउडर मैंने इसलिए इसमें डाला है ना, मिल्क पाउडर मावा का काम करता है। अगर आपके पास मावा ना हो तो आप मिल्क पाउडर से भी काम चला सकते हैं। तो बस दो चम्मच से तीन चम्मच मिल्क पाउडर डाल दीजिए, बहुत अच्छा फ्लेवर आ जाता है। अब हम क्या करेंगे ना, इसमें डाल देंगे एक चम्मच घी और घी को भी अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। बहुत आसान तरीका है इंस्टेंट rava modak की रेसिपी, आप इसे ज़रूर ट्राई कर सकते हैं, तुरंत से बन जाती है। ना हमने इसमें मावा डाला ना ज़्यादा घी डाला, सिर्फ एक चम्मच घी से इसे हमने बनाया है, बहुत टेस्टी लगता है। तो बस गैस के फ्लेम को मैंने बंद कर दिया था। इसे मैंने एक प्लेट में निकाल के ठंडा होने के लिए साइड में रख दिया था। जब ये ठंडा हो गया तो इसे अब हम मोदक का शेप दे रहे हैं। मैंने मोदक का मोल्ड ले लिया है, इसमें पहले से मैंने घी लगा दिया था ताकि ये चिपके नहीं। आप भी ज़रूर से कोई घी वगैरह लगा दीजिएगा, ऑयल वगैरह, और इस तरह से डालिएगा, हल्का सा प्रेस कीजिएगा और ये देखिए हमारे जो रवा मोदक है वो बनके तैयार हो जाते हैं। बहुत ईजी तरीका है, बहुत आसान रेसिपी है, इसे आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत मज़ा आता है खा के और टेस्ट तो बहुत ज़्यादा अच्छा आता है। और अब हम क्या करेंगे ना, इस तरह से देखिए मैं दूसरा आपको हाथ से बना के दिखा रही हूँ। इस तरह से देखिए जब आपके पास मोल्ड ना हो तो आप इस तरह से भी काफ़ी इजी तरीके से बनाने का, बस इस तरह से शेप दे दीजिए और इस तरह से फॉर्क ले लीजिए या चम्मच ले लीजिए और पीछे साइड से इस तरह से आप डिज़ाइन दे सकते हैं जो कि मोदक के मोल्ड में होता है। बस हमारे जो मोदक है ना वो बन के तैयार हो चुका है। अब देखिए पता ही नहीं चल रहा ना कि कौन सा हमने इसमें हाथ से बनाया है। अगर आपको समझ में आता है तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि कौन सा वाला इसमें हाथ से बनाया हुआ है। तो बस आपको रेसिपी अच्छी लगी तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल में नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मैं आपको दिखा रही हूँ कि इसी के साथ इससे मैंने कुछ लड्डू भी बनाए थे और क्या करना है, बस इस तरह से ले लेंगे जो बचा हुआ है और इस तरह से गोल गोल शेप दे देंगे। तो इस तरह से रवा नारियल के लड्डू भी बन के तैयार हो जाते हैं। गणेश जी को लड्डू भी बहुत पसंद है। तो मोदक और मैंने यहाँ पे मोदक भी बना लिए हैं रवा के और साथ में मैंने कुछ थोड़े से लड्डू भी रेडी कर लिए थे। ये देखिए बहुत आसान तरीका, फटाफट बन के तैयार हो जाता है। इस Ganesh Chaturthi से जरूर ट्राई कीजिए। Thanks for watching my video. चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।